Hello friends, D R dot R K talks के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको विदित है, पाचन पर हमारी सीरीज चल रही है। इस सीरीज में हमने खनिजों के बारे में जाना है जो शरीर के लिए उपयोगी हैं। तो आज के इस वीडियो में अपन जानेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट तत्व जो सीधे खून से संबंध रखता है, वो तत्व है लोहा या आयरन। ये वीडियो पूरी तरह से आश्चर्यजनक तथ्यों से भरा हुआ है। कुछ आश्चर्यजनक बातें आज इस वीडियो में अपन जानेंगे। सबसे पहले अपन जानेंगे इस धरती पर सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला कोई तत्व है तो वो है आयरन। लेकिन हमारे शरीर में केवल चार ग्राम आयरन ही होता है, मात्र चार ग्राम। इसमें से इसका पचहत्तर परसेंट हिस्सा आरबीसी या लाल रक्त कणिकाएँ उसमें मौजूद रहता है। बचा हुआ myoglobin जो मांस में है और शरीर के अन्य हिस्सों में मौजूद रहता है। जो आयरन है हमारे शरीर में, जो अपन आयरन युक्त खाना खाते हैं वो विटामिन सी की मौजूदगी में अपने duodenum और छोटी आंतें उसको सोखने का काम करती हैं। फिर जो transferrin नाम की प्रोटीन होती है वो इसको सोखती है आयरन को और ferritin के रूप में bone marrow तक पहुंचाती है। आपको जान के और ताज्जुब होगा कि रोजाना हमें केवल आठ मिलीग्राम आयरन ही चाहिए, लेकिन pregnant लेडीज़ और lactating मदर्स हैं उनमें ये मात्रा तीन गुनी से भी ज़्यादा बढ़ जाती है, मतलब सत्ताईस मिलीग्राम पर डे तक पहुंच जाती है। और इस आठ मिलीग्राम में से शरीर केवल एक मिलीग्राम ही सोख पाता है, मतलब वन एट्थ हिस्सा को ही सोख पाता है। शरीर में साइकिल कैसे चलता है, क्योंकि जो अपनी rbcs हैं उनका लाइफ स्पान एक सौ बीस दिन होता है। एक सौ बीस दिन बाद वो टूट जाती हैं, फिर उसमें से जो आयरन निकलता है वो फिर दोबारा से recirculation में आ जाता है। ऐसे करके आयरन की साइकिल चलती है। अब अपन जानेंगे कि जो haemoglobin है, आयरन में मौजूद जो आयरन प्रोटीन है जिसको अपन metaloprotim कहते हैं, वो शरीर में क्या-क्या फंक्शन करती है और आयरन शरीर में क्या-क्या काम करता है। तो इसका पहला नंबर वन पे काम है ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन। मतलब जो फेफड़ा है अपने लंग्स हैं उसमें ऑक्सीजन है, उसको haemoglobin है वो शरीर के दूर दूर तक पूरे हिस्से में पहुंचाने का काम करता है। सभी टिश्यूज़ में, सभी सेल्स में haemoglobin ऑक्सीजन को पहुंचाता है।
दूसरा बहुत इम्पोर्टेंट इसका एक और फंक्शन है, वो है ऑक्सीजन का स्टोरेज। आपको जान के ताज्जुब होगा कि जो अपनी मसल मास है, जो मांस है उसमें एक प्रोटीन है myoglobin, वो इस ऑक्सीजन को स्टोर कर लेती है और जब ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म होता है तो वो ऑक्सीजन काम में आती है। फिर उससे पैदा होती है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड को haemoglobin वापस फेफड़ों तक लाने का काम करता है। तो फिर उसके बाद में है rbcs का और अदर सेल्स का प्रोडक्शन, मतलब उसको बनाने में मदद करती है। लाल रक्त कणिकाएँ, श्वेत रक्त कणिकाएँ और जो सेल्स खून में रहती है उनको बनाने में ये iron मदद करता है। फिर अपना immune system है जो शरीर को रोगों से लड़ने की क्षमता देता है, उसमें भी iron हेल्प करता है। शरीर में प्रोटीन और डीएनए सिंथेसिस होता है, उसमें भी iron मदद करता है। कुछ कुछ hormons हैं उनके प्रोडक्शन में भी ये मदद करता है। ऐसे बहुत सारे फंक्शन iron अपने शरीर में लाता है या काम करता है। फिर अपन जानेंगे जैसे अपने शरीर के लिए रोजाना हमें iron कहाँ से मिलता है, कैसे मिलेगा अपन अच्छा iron हमें कहाँ से मिले। तो इसके दो ही सोर्स हैं, एक तो प्लांट बेस्ड है, पेड़ पौधों से मिलने वाला है, दूसरा एनिमल सोर्स से है। तो जो प्लांट में जो iron मिलता है वो nonhaeme टाइप का होता है और आपको जानकर ताज्जुब होगा कि शरीर इसको बहुत जल्दी से सोखता है बजाय एनिमल सोर्स के। तो ये कहाँ से मिलता है? तो सबसे पहले नंबर पे है dry fruits. Dry fruits बहुत रिच सोर्स होते हैं iron के, उसमें चाहे बादाम है, चाहे काजू है और किशमिश है, किशमिश बहुत ज़्यादा मात्रा होती है, और फिर खुबानी। फिर दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है वो है हरे पत्ते वाली सब्जियां, जिनमें क्लोरोफिल ज़्यादा होता है, उनमें iron भी ज़्यादा होता है। जैसे पालक, पालक में बहुत ज़्यादा मात्रा iron की होती है। फिर उसके बाद साबुत अनाज, उनमें भी iron रहता है। फिर उसके बाद में दाल, दाल भी बहुत रिच सोर्स होती है iron की, तो ख़ासतौर से उसमें राजमा, मटर और सोयाबीन। फिर उसके बाद में एक और तरह के हैं जैसे एलियम टाइप के हैं, जिसमें लहसुन और प्याज, एलियम फैमिली के जो मेंबर हैं जिसमें प्याज और लहसुन है, उनमें भी iron काफ़ी मात्रा में रहता है। फिर उसके बाद एनिमल सोर्स, एनिमल सोर्स में खास तौर से lean meat है या सी फूड है और या फिर poultry वाला मीट है, उसमें भी iron काफ़ी रहता है। तो आज ऐसे करके अपन ने कुछ बेसिक बातें iron के बारे में जानी है। अगली बार अपन जानेंगे iron की कमी से होने वाली परेशानी के बारे में, जिसको कहेंगे iron deficiency anaemia. पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला एनीमिया iron deficiency anaemia ही होता है। ऐसा अपन अगले वीडियो में जानेंगे। Thank you, thank you very much. Channel को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।